हेलो गाइस, तो अब इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में यहाँ पे एक 7 क्वांटिटीज दी हुई है, ठीक है, और इनका सबका Dimensional Formula पूछा हुआ है। तो चलो अभी वीडियो को पॉज करो और सारे के सारे Dimensional Formula निकालो अभी के अभी, और फिर उसके बाद इसको वीडियो को अनपॉज करके देख लो सोल्यूशन। ठीक है, बताओ क्या किया आपने। फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? वर्क। फोर्स का क्या था? देखो ध्यान में रखना है, कुछ अब पेज को रिफर नहीं करना है, फोर्स को उधर के उधर तभी के तभी याद करना है। फोर्स क्या होता है? Mass into acceleration. मास था, एक्सेलरेशन का क्या था? Distance divide by time square, length divide by time square ना, m L by t square क्या था? फोर्स। देखो ऐसे करना है, ध्यान में रखो। कुछ एग्जाम में आपको पूछा तो आपके बाजू में आपको रिफर करने के लिए फोर्स नहीं रहेगा, आपको ये ऐसा याद करना पड़ेगा, mass into acceleration into displacement. Displacement क्या होता है? लेंथ। तो क्या हो गया ये m1 L2 t minus 2, right. ठीक है, तो ये आ गया। अब टॉर्क बताओ क्या होगा? Force into distance, force into displacement. अब टॉर्क और वर्क तो सेम ही होना चाहिए ना, देखा जाए तो डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट तो लेंथ ही होता है, तो बेसिकली यही आएगा। ठीक है, m1 L2 t minus 2। अब एनर्जी में आपको कंफ्यूजन हुआ होगा, एनर्जी में क्या दिखा है? Half m we square. यहाँ पे हाफ आता है, राइट। अभी जो हाफ आता है इस हाफ का कुछ भी काम नहीं है, क्योंकि नंबर का कोई भी डायमेंशन नहीं होता। ठीक है, तो यहाँ पे क्या बचेगा? मास इंटू वेलोसिटी स्क्वायर। तो ठीक है, लिखते हैं मास क्या होता है? m1, velocity क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो लेंथ अपॉन टाइम का स्क्वायर। तो क्या दिखाई दिया यहाँ पे? m1 L2 t minus 2। अब यहाँ पे देखो वर्क का देखो और एनर्जी का देखो, सेम ही तो है ना, तो इसलिए हम लोग बोलते हैं ना work is a form of energy, क्योंकि ये दोनों का सेम है। ठीक है, तो इनका डायमेंशन भी सेम ही होने वाला है, तो Dimensional Formula दोनों का सेम है। पावर क्या होता है? Work upon time. अब यहाँ पे वर्क कैलकुलेट किया तो हम लोग डायरेक्टली यूज कर सकते हैं, this upon time कर सकते हैं। मतलब यहाँ पे मैं m1 L2 t minus 2 ये हो गया वर्क अपॉन टाइम, तो कितना है ये चीज़? m1 L2 t minus 3। लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखो, ये हर बार नहीं करना है, आपको थोड़ा लॉन्ग वाले मेथड से करना है। मतलब लॉन्ग वाला मेथड क्या होगा? Power is equal to work upon time. Work क्या होता है? Force into displacement. तो बेसिकली इस पावर को कैसे करना है, तो ऐसे करना है। पावर P होता है वर्क अपॉन टाइम। वर्क क्या होता है? Force into displacement upon time. Force क्या होता है? M L by t square, force m into acceleration into displacement length divide by time. तो डिवाइड बाय टाइम कर दिया। देखो यहाँ पे तो क्या आया? m1 L2 t minus 3।
आपको ऐसे करना है, आपको इस चीज़ की आदत लगानी, इस चीज़ की नहीं, मतलब ऊपर का देख देख के नीचे डालो ऐसा नहीं करना है, ठीक है। ठीक है, फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी को तो एकदम ईजी है, 1 अपॉन टाइम पीरियड, तो ये हो गया इक्वल टू हो गया 1 by T which is m0 L0 T minus 1। Angular velocity, अब एंगुलर वेलोसिटी को ओमेगा लिखते हैं। देखो यहाँ पे कुछ कुछ नोटेशंस है, ये ओमेगा होता है, ये एफ होता है, ये पी होता है, ये एनर्जी ई होता है, ये टाउ से लिखते हैं और ये वर्क होता है, राइट। अब एंगुलर वेलोसिटी था omega which is angle by time. Angle का कोई डायमेंशन नहीं होता, वो स्टेरेडियन रेडियन नहीं, डायमेंशन कुछ नहीं होता, वो यूनिट्स है। तो एंगल क्या हो गया 0, तो ये क्या हो गया 1 बाई टाइम ही हो गया ना ये चीज़। तो बेसिकली यहाँ पे किसका क्या आएगा m0 L0 T minus 1, क्योंकि एंगल का कोई डायमेंशन नहीं है तो इसलिए मैंने 1 लिख दिया यहाँ पे, 1 डिवाइड बाई टाइम। अब एक क्वांटिटी सरफेस टेंशन, अब इसको इधर कभी कभी एस भी लिखते हैं और टी भी लिखते हैं। अब सरफेस टेंशन होता है force per unit length. Force क्या था ml by T square, ये था force, mass into acceleration divide by length. इसको लेंथ से डिवाइड करेंगे तो लेंथ यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो लेंथ लेंथ कट हो गया, तो यहाँ पे क्या आया m1 L0 T minus 2। अब हाँ, ये लेंथ मैंने यहाँ पे क्यों लिखा है आपको नहीं समझ में आ रहा होगा, तो ठीक है वीडियो को पॉज करो और सोचो कि भाई क्यों आया। ये आपका बेसिक मैथमेटिक्स है। अब ये नहीं आपको समझ में आ रहा होगा तो आपका बेसिक मैथमेटिक्स वीक है, तो जाके बेसिक मैथमेटिक्स अच्छे से पढ़ो और फिर इस वीडियो को वापस देखो। इतना आपको समझ में आया? चलो अच्छी बात है।